प्यार अंधा है, प्यार तोहफा है या फिर प्यार दोस्ती है? सच्चा प्यार क्या है? और इन्हीं जैसी कई बातें फिल्मों में की जाती है, पर क्या इनका असल में कोई मतलब निकलता भी है? क्या ये सारी बातें सच है या फिर झूठ? क्या इनका ये मतलब निकलता है कि अगर हम किसी से कुछ चाहते हैं तो उससे हम प्यार नहीं करते? क्या ये गलत है कि किसी के व्यक्तित्व और उसके रूप से उसको पसंद करना या फिर प्यार करना? तो शायद अगर हम प्यार क्या है इसको जानने की कोशिश करें तो हमें इन सारे सवालों के जवाब आसानी से मिल जाएंगे। तो क्या ये वही है जो हमें फिल्मों में दिखाया जाता है, या फिर ये एक भावना है, या फिर एक जुड़ाव, या दोस्ती का एक अलग हिस्सा, या फिर ये सब कुछ? आज प्यार के कई अलग अलग मतलब निकाले जाते हैं, हर किसी का खुद का नजरिया है। एक बहुत ही जाना माना ग्रीक द्वारा बताया गया सिद्धांत है जिसमें प्यार को सात प्रकारों में बांटा गया है। जैसे कि प्यार जो हमारे जीवन साथी के लिए होता है, जो दोस्तों के लिए होता है, जो परिवार के लिए होता है, जो मेहमानों के लिए होता है, खुद के लिए होता है और अंत में इस पूरे ब्रह्मांड के लिए होता है। तो भले ही सिद्धांत में इतने सारे प्रकार दिए गए हो, पर यहाँ पर जानना ये जरूरी है कि प्यार क्या है। क्या ये सिर्फ एक गहरा संबंध है या फिर एक भावना, या फिर हार्मोन्स का महज एक खेल है? अगर आप इस सिद्धांत को बारीकी से समझने की कोशिश करो तो आपको इन सारे प्रकारों में कुछ एक जैसा ही दिखाई देगा। तो वो क्या है? इन सारी चीजों के पीछे एक भावना छिपी हुई है, मेरे या फिर अपनों की भावना, मेरे माता पिता, मेरा परिवार, मेरे दोस्त और मेरे लोग वगैरह वगैरह। असल में एक जुड़ाव की भावना है। तो अब यहां पर जुड़ने का मतलब क्या है? इसको हम संबंध भी कह सकते हैं, जो एक व्यक्ति के लिए हो सकता है या फिर एक चीज के लिए। पर इंसानों या चीजों से तो हमारा जुड़ाव बदलता ही रहता है। अगर प्यार चलते जाने वाली चीज है तो इसे जुड़ाव की भावना कहना सही नहीं होगा। तो क्या ऐसा हो सकता है कि हम किसी के साथ इस तरह से जुड़ सकें कि कभी अलग ना हो पाए? भारतीय शास्त्रों के अनुसार प्रेम एकता है, ऐसा जुड़ाव जो कभी नहीं बदलेगा, ऐसा संबंध जो कभी अलग नहीं हो सकता। ठीक उसी तरह जिस तरह मिट्टी और मटका है, सोच और सोचने वाला है।
तो प्यार दो चीज़ों के बीच का एक ऐसा संबंध है जो कभी ख़त्म नहीं हो सकता। अगर आप ध्यान से देखो तो इस दुनिया में हर चीज़ प्यार से बनी हुई है, हर चीज़ एकता से बनी हुई है। ये दुनिया प्यार के बिना बिल्कुल अधूरी है। जब आप दुनिया के असल सच को पहचान लेते हो तो आप प्रेम के प्रभाव को गहराई से समझ पाओगे। आप इस संबंध को बेहतर तरीके से देख पाओगे जिसे हम प्रेम कहते हैं। तो क्या इसका ये मतलब निकलता है कि हम किसी को भी और किसी भी चीज़ को प्यार कर सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल। पर ये जितना लगता है उतना आसान बिल्कुल भी नहीं है। इसके लिए ठहराव और धीरज की ज़रूरत है। तो ये असल में इंसानों या जीवन साथियों के बीच कैसे काम करता है? देखिए, सबसे पहले इसकी शुरुआत होती है आकर्षण से, जिसके कारण अलग अलग हो सकते हैं। इसके बाद एक दूसरे को जानने समझने की शुरुआत होती है। जैसे जैसे समय बीतता है वैसे वैसे दोनों एक दूसरे को बेहतर समझने लगते हैं और रिश्ते में ठहराव आने लगता है। ऐसे ही चलते जाने के बाद एक ऐसा समय आता है जब वे दोनों ही एक दूसरे को खुद से अलग समझना बंद कर देते हैं। दोनों ही एक दूसरे का अटूट हिस्सा बन जाते हैं। इसी को प्यार कहा जाता है। वो प्यार जिसके लिए सारी फिल्मी बातें सच होती हैं। इसी को हम अटूट नाता कह सकते हैं। इसी प्यार को एकता कहा जाता है, ना कि सिर्फ आकर्षण या कुछ और। ये किसी भी व्यक्ति या किसी भी चीज़ के साथ हो सकता है, बस जताने का अंदाज बदल जाता है। तो अब यहाँ पर एक सवाल आता है, अगर हम सब एक हैं तो एक से ज़्यादा लोगों से शादी करना सही है? बिल्कुल नहीं। हमें ये बात पता होनी चाहिए कि आज हम एक समाज का हिस्सा हैं और हमें कुछ नियमों का पालन करना चाहिए जिससे सारी चीज़ों का महत्व अपनी सही जगह पर रहे। आज के समय में इंसान किसी भी चीज़ का नतीजा पाने के लिए बहुत बेचैन है। हम भौतिक शरीर के स्तर पर ही फंसे हुए हैं और हमने खुद को सच्चाई से बहुत दूर रखा है। हमें ये बातें पता होनी चाहिए कि प्यार के लिए समय भी लगता है और समझ भी, और धीरज बहुत ज़रूरी है। और जिस दिन ये एक बार हो जाता है तो इसी को हम एक पवित्र रिश्ता कह सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको इससे कुछ मदद होगी। यहाँ तक सुनने के लिए धन्यवाद।